गुजरात में लगातार जारी मूसलाधार बारिश के कारण नर्मदा नदी का जल स्तर बढ़ने से भरूच और वड़ोदरा जिले के कई गांवों में बाढ़ की स्थिति बन गई है। दोनों जिलों के गांव से करीब 5000 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। सोमवार को जारी सरकारी विज्ञप्ति के मुताबिक केवड़िया गांव के पास नर्मदा नदी से सरदार सरोवर बांध में लगातार पानी जमा होने के कारण बांध के 30 में से 23 गेट खोलकर 9.86 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा जा रहा है। विज्ञप्ति के मुताबिक बांध में जल स्तर 132.63 मीटर पहुंच गया है, जबकि उसके जलाशय की कुल क्षमता 138.68 मीटर है। राहत आयुक्त हर्षद पटेल ने गांधीनगर में संवाददाताओं से कहा कि पानी छोड़े जाने के कारण नर्मदा में पिछले कुछ दिनों में जल स्तर बहुत बढ़ गया है और अब वह वड़ोदरा और भरूच जिले में नदी किनारे स्थित निचले इलाकों में पहुंचना शुरू हो गया है। पटेल ने बताया कि इन गांवों और भरूच शहर के निचले इलाकों में रहने वाले करीब 5000 लोगों को सुरक्षित जगहों पर पहुंचाया गया है। हम लोगों से अनुरोध करते हैं कि वे नदी के आसपास न जाएं। जिला प्रशासन और राष्ट्रीय आपदा मोचन बल को भी सतर्क कर दिया गया है।